टीवी शो दकपिल शर्मा शो के होस्ट और कॉमेडियन कपिल शर्मा की मुसिवते कम होने का नाम ही नहीं ले रही है सुनिल ग्रोवर के साथ हुए उनके विवात में कई सारे टीम मिम्बर्स उनके शो को अलविदा कहे चुके है और अब इसमें एक और नाम जुड़ गया है शो में अक्सर नजर आने वाली आक्ट्रेस और कॉमेडियन सुगंदा मिश्रा भी अब इस शो में नजर नहीं आएंगी खबरों के मुताबिक सुगंदा मिश्रा ने दकपिल शर्मा शो को अलविदा कहे दिया है इसके पहले अलियस जगर कपिल के पूराने दोस्ट चंदन प्रभाकर भी शो छोड़ चुके है अब इस शो में कपिल दुसरे कॉमेडियन स को ले कर आ रहे है लेकिन क्या दर्शकों से कपिल को वही भावाई मिलेगी जो उने अभी तक मिलती आई है ऐसे ही चलता रहा तो बरबाद हो जाएगा कपिल शर्मा का शो शो की शूटिंग के लिए पहुच एहसान कुरेशी ने बताया कि मैं जब शो के लिए शूट कर रहा था तो मुझे कपिल और सिद्धू पाजी दोनों के चेहरे पर सन्नाटा पसरा दिखा दोनों काफी परेशान नज़र आ रहे थे खबरों के मुताबिक केवल सुनिल क्रोवर ही नहीं बलकि टीम के और लोग अलिय अजगर की गुशारदा और चंदन प्रभाकर भी कपिल के इस्यावार और गुसे से परेशान है बता दे कि फ्लाइट में मुंबई जाते हुए कपिल ने सुनिल के गलत भाषा में बात की थी डिसके बाद सुनिल ने कपिल से फ्लाइट में मौजुद महिलाव के सामने उनसे इस तरह बात नहीं करने के लिए कहा उस समय उनके साथ अली अजगर की कुशारदा और चंदन प्रभाकर भी मौजुद थे और वो सब भी कपिल के इस्यावार से हैरान थे कपिल उस समय शराब के नशे में थे एनेमेन न्यूज की रिपोर्ट